नमस्कार दोस्तो मैं हूँ नमीन और आपका दजीयस टाइम यूटूब चैनल में स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग टोक्यो पैरा उलम्पिक 2020 के बारे में बात करेंगे दोस्तो टोक्यो पैरा उलम्पिक 2020 का समापन हाल एई में 5 सेटमबर 2021 को हो गया है दोस्तो यह पैरा उलम्पिक का 16 संस्क्रड था जिसका आयोजन 24 अगस्त से शुरूआ और 5 सेटमबर 2021 को खतम हुआ दोस्तो टोक्यो पैरा उलम्पिक 2020 के उलगाटन समारों में जो भारती ध्वज थे वे थे टेक चंद और दोस्तो जब टोक्यो पैरा उलम्पिक 5 सेतंबर को खतम हो गया उस टाइम भारती ध्वजवाग अवनी लेखरा थी दोस्तो याद रखेगा आउने लेकरा ने टोकियो पैरा उलम्पिक में दो मेडल जीता है जिसमें से एक गोल्ड मेडल है और एक प्रांज मेडल है आगे हम आपको डीटेल में सब बताने वाले हैं दोस्तो आपको पता दें कि जो उलम्पिक और पैरा उलम्पिक होता ये परतियक चार साल के बाद होता है। दोस्तो ये जो उलम्पिक खेला भी खेला गया था या 2020 में होने वाला था लेकिन COVID के कारण इसको अस्थकित करके 2021 में खेला गया। और अगला उलम्पिक खेल 24 में पैरिस में खेला जाएगा इसको ध्यान दीजेगा दोस्तो सबसे पले आईए जानते हैं भारत की स्थिति इसमें क्या थी दोस्तो टोपियो पैरा उलम्पिक में भारत का 24 अश्थान था जिसमें से भारत ने कूल 19 पदक जीते 19 पदक में भारत ने 5 गोल्ड, 8 सिल्वर और 6 ब्रांज मेडल अपने नाम किया दोस्तो आज तक यतने भी पैरा उलम्पिक हुए हैं उसमें सबसे बैतरिन परदरसन भारती एथलीटों ने इस बार के पैरा उलम्पिक खेलो में किया है इस बार भारतियों ने इतियास रज दिया दोस्तो आईए अब जानते हैं कि टोकियो पैरा उलम्पिक के पदक तालिका में फर्स्ट अस्थान चीन का था जिसमें चीन ने 207 पदक अपने नाम किया उसमें से 96 गोल्ड मेडल, 60 सिल्वर मेडल और 51 ब्रांज मेडल था दोस्तो सेकेंड अस्थान ग्रेट बिर्टेन का था दोस्तो ग्रेट बिर्टेन ने टोटल 124 पदक अपने नाम किया जिसमें से 41 गोल्ड मेडल, 38 सिल्वर मेडल और 45 ब्रांज मेडल थे दोस्तों थर्ड अस्थान था UES का जिसने स्कूल 104 पदक अपने नाम किया जिसमें से 37 गोल्ड मेडल, 36 सिलवर मेडल और 31 ब्रांज मेडल थे दोस्तों अभी मैंने आपको बताया ही था कि भारत का इस बार 24 समा अर्थान था जिसमें भारत ने 19 पदक अपने नाम किया जिसमें से 5 गोल्ड मेडल, 8 सिल्वर मेडल और 6 ब्रांज मेडल सामिल थे यह बहुत ही इंपोर्टेंट है अगाम एकजाम में गरांटी के साथ आएंगे तो चलिए आज की इस वीडियो में हम लोग भारत दोर जितना भी 19 पदक जीते गए हैं उन्हीं के बारे में बात करते हैं सबसे पहले इस वीडियो में हम लोग 5 गोल्ड मेडल के बारे में बात करेंगे उसके बाद 8 सिल्वर मेडल के बारे में बात करेंगे उसके बाद लास्ट में हम लोग ब्रांज मेडल के बारे में बात करेंगे तो चलिए आज की वीडियो गोल्ड मेडल से शुरू करते हैं दोस्तो टोक्यो पायरा उलम्पिक में भारत के लिए पाला गोल्ड मेडल अवनी लेखरा न जीता। जीतने वाली पाली भारती मैला अवनी लेखरा बन गई। ये भी एक इतिहास है। अवनी लेखरा ने स्वड पदक जीतने के बाद 50 मिटर राइफल SH-1 में कांस पदक भी अपने नाम किया। इस तरह से अवनी लेखरा दो पैरा उलम्पिक मेडल के साथ पाली भारती मैला भ 64 में फाइनल में सर्वस्रेष्ट परदर्शन किया। उन्होंने फाइनल में 68.85 मीटर के सर्वस्रेष्ट ठ्रो के साथ भाला इस परदा में गोल्ड मेडल अपने नाम किया। सुमित अंतिल ने 68.85 मीटर भाला फेक कर किया एक भी सोरिकार्ड भी बनाया। दोस्तों आपक 19 बर्सी भारती निशा निवाज मनिश नर्वाल ने पूर्षो की P4 मिस्रित 50 मीटर पिस्टल यानी यस या चुवन के फाइनल इवेंट में गोल्ड मेडल अपने नाम किया। और दोस्तो उसी के अगले दिन यानी मंगलवार को सिंगराज अडाना ने ब्रांज मेडल पर भी अपना नाम लिखा। इस तरह से इनके खाते में यानी सिंगराज अडाना के खाते में दो मेडल सामिल हो गए। दोस्तो चौथा गोल्ड मेडल प्रमोद भागत ने बैट मिन्टल के पुरुष एकल में जीता। दोस्तो भारती सटलर यानी बैट मिन्टल के खिलारी प्रमोद भागत ने पुरुषो की एकल या सियल थरी के इस पारधा में चौथा स्वडपदक भारत के नाम किया। फाइनल मार्च में प्रमोद भागत ने ग्रेट बिर्टेन के डेनियल बेथेल को 21-14, 21-17 से हराया। इस तरह से प्रमोद भागत ने भारत के लिए पाला बैट मिन्टल में मेडल प्राप्त किया। और भारत के लिए चौथा गोल्ड मेडल जीता। दोस्तो पांचवां गोल्ड मेडल कृष्णा नागर ने जीता। 21-17, 16-21, 21-17 से गोल्ड मेडल अपने नाम किया। हांकां के खिलारी ने कड़ चुनोती दी और एक समय ऐसा था कि ये 11-16 से पिछड रहे थे। इसके बाद उन्होंने जबर्दस्त वाफसी की और मैज का रुख ही पलट दिया। इसके बाद लगातार 6-1 जीतते हुए पाला गेम नागर ने 21-17 से अपने नाम कर लिया। दूसरे गेम में हांकां के खिलारी ने कड़ चुनोती दी और 16-21 से इनको दूसरा एवेंट जीतने नहीं दिया। फिर उसके बाद बाजी पलट गई। फिर तीसरे गेम में कृष्णा नागर ने जबरदस्त वापसी की और 21-17 से गेम जीत करके गोल्ड मेडल अपने नाम किया और भारत का नाम स्वाण रच्छरों में लिख दिया। इस तरह से भारत ने टोकियो पैरा उलम्पिक 2020 में कुल 5 गोल्ड मेडल अपने नाम किया। दोस्तों टोकियो पयरा उलंपिक में भारत को पाला पदक भाविना बेन पतेल ने दिलाया। इसके बाद भाविना ने सेमिन फाइनल में चीन की जहांग मियाओं को मात दे करके फाइनल में अपने जगा पक्का कर दी। हाला कि भाविना को फाइनल में चीन की वर्ल नम्मर वन जहाओं इंग ने हरा दिया इसके चलते उन्हें रजत पदक से ही संतोस करना पड़ा इस तरह से भाविना में पटेल ने टोक्यो पायरा उलम्पिक में भारत को पाला पदक दिला दिया दूसरा पदक निसाद कुमार ने जिता दोस्तो निसाद कुमार ने पुरुषो की T47 हाई जम्प के मुकाबले में भारत के लिए रजत पदक जीता दोस्तो निसाद कुमार ने पहली कोशिस में 2.02 और दूसरे परियास में 2.06 मीटर की जम्प लगाई इस तरह से निसाद कु उन्होंने अपने छटे और आखरी परियास में 44.38 मीटर का सरस्रेष्ट थ्रोप फेक करके सिल्वर मेडल पर अपना कबजा जमाया। इस मैच में ब्राजिल के 32 डाउंस सेटोन कलाडिनी ने गोल्ड मेडल जीता। वहीं क्यूबा के डियाज, अल्दाना, लियोनार्डो ने तीसरा स्थान हासिल करके ब्राज मेडल पर अपना नाम लिखा। दो बार के पैरा उलमपिक गोल्ड मेडलिस्ट डेवेंद्र जाजरिया ने टोकियो में भी अपना संदार परदर संजादी रखा। देवेंद्र जाजरिया ने जैनिवल थ्रो यानि भाला फेक में 64.35 का बेस्ट थ्रो किया और इस तरह से उन्होंने रजत पदक अपने नाम किया। इस असपरदा का स्वन पदक स्रीलंका के दिनेस प्रियान हेराथ ने अपने नाम किया। जिनोंने 67.79 मीटर का थ्रो किया। आपको बता दें कि स्रीलंकाई एथिलीट ने अपने इस परियास से देवेंद्र जाजरिया का पिछला वर्ड रिकार्ड तोड़ दिया। अगला सिल्वर मेडल सिंग राज ने जीता। सिंगराज ने 50 मीटर पिस्टल में रज़त पदक अपने नाम किया। फाइनल में सिंगराज ने 216.7 का सांदार स्कूर किया। दोस्तों आपको बता दें कि इसी असपरदा में भारत के मनिस नर्वाल ने स्वन पदक अपने नाम किया था। और दूसरे अस्थान पर सिंगराज थे जिन्होंने सिल्वर मेडल अपने नाम किया। और इस तरह से भारत को इस मैच में दो मेडल मिल गए। और वहीं रूसी पैरा एथलिट सरगेई मालिवेस ने ब्रांज मेडल अपने नाम किया। नेक्स्ट मेडल मरियपण थंगावेलू ने जीता। हाई जमपर मरियपण थंगावेलू ने पूरसों की ऊची कूद में भारत के लिए रज़त पदक अपने नाम किया। मरियपण ने 1.86 मीटर की जमप लगा करके यह कामयाभी हासिल की। और इस मैच में अमेरिका के सैम ग्रोब ने 1.88 मीटर की चलांग लगा करके अमेरिका के लिए गोल्ड मेडल हासिल किया। दोस्तों आपको बता दें कि 26 साल के मरियपण का पैरा ओलंपिक खेलो में या दूसरा पदक है। इससे पहले मरियपण ने रियो पैरा ओलंपिक 2016 में उची कुद में गोल्ड मेडल हासिल किया था। और इस मैच में उन्होंने शिल्वर मेडल अपने नाम किया। अगला सिल्वर मेडल परविन कुमार के नाम रहा। पुर्षो के हाई जंप T64 वर्ग में फाइनल में प्रविन कुमार ने 2.07 मेडल की कुद लगा करके सिल्वर मेडल अपने नाम किया। दोस्तो इस अस्परदा के स्वर्ड पदक ग्रेट बिर्टेन के ब्रूम एडवार्शन जोनाथन न जीता। दोस्तो नेक्स्ट मेडल नोएड़ा के दियम सुहास एल यथिराज ने जीता। दोस्तो एस एल फोर वर्ग के फाइनल में सुहास यथिराज को फ्रांस के वर्ड नमबर वन लुकास मरूज ने 15-21, 21-17, 21-15 से हरा दिया। जिससे उनको फाइनल में पाउशने के कारण उनको रज़त पदक यानि सिल्वर मेडल मिला। तो दोस्तो इस तरसे भारती एतलीटों ने टोक्यू पैरा उलम्पिक 2020 में 8 सिल्वर मेडल अपने नाम किया। दोस्तो ऐसे खिलाड़ियों को दजीयस टाइम नमन करता है। अवनी लेखरा ने महिलाओं की 50 मीटर राइफल असपरदा में कांस पदक अपने नाम किया। अवनी लेखरा ने फाइनल में 445.9 का स्कोर करके तीसरे अस्थान पर अपने को लाया। इस असपरदा का स्वार पदक, चीन की जहांग, क्यूपिंग को और रजत पदक जर्मनी की हिल टॉप नतासा को मिला। इस तरह से अवनी लेखरा ने कांस पदक अपने नाम किया। दोस्तो आपको बता ने कि तोक्यो पदक में जैपूर की अवनी लेखरा इसी पदक में माईलाओं की 10 मीटर एयर राइफल स्टेंडिंग निसाने बाजी में गोल्ड मेडल भी हासिल किया है। इसलिए अवनी लेखरा एकजाम के द्रेश्टी सबावत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तो अवनी लेखरा ने गोल्ड मैच में 249.6 स्कोर करके 20 सुरकाट की बराबदी करके गोल्ड मेडल हासिल किया था। और अवनी लेखरा पहला उल्लम्पिक में 60 पदक जीतने वाली पहली मैला भी बन गई थी। और दोस्तो इस तरह से उनको दो मेडल मिल गए। पहला गोल्ड मेडल और दूसरा ब्रांज मेडल। दोस्तो जैविलिन थ्रूर सुन्दर सिंग गुजर ने यव शिक्स्टी फोर वर्ग में भारत के लिए कांस पदक जीता। सुन्दर सिंग गुजर ने 64.01 मीटर जैविलिन फिक करके अपना सरसेश पदसन किया। जिससे उनको ब्रांज मेडल मिला। सुन्दर सिंग राज ने पूरुषो के 10 मीटर एयर पिस्टल या सेच वन इस पड़दा में भारत के लिए कांस पदक जीता। हर्याणा के राने वाले सिंग राज ने फाइनल में 216.8 का स्कोर करके ब्रांज मेडल अपने नाम किया। और वहीं चीन के खिलाड़ी यांग चाओ को गोल्ड मेडल और चीन के खिलाड़ी हुआंग जींग को सिल्वर मेडल मिला। दोस्तों आपको बता ने कि पैरा उलम्पिक खेलो में परदारपन करने वाले निसानेबाज सिंग राज अडाडा ने दो पदक अपने नाम किया। उन्होंने पी फोर मिक्स्ड पचास मिटर पिस्टल SH-1 फाइनल में रज़त पदक हासिल किया। उन्होंने फाइनल में 216.7 का सांदार स्कूर किया था। और दोस्तों इसी पी फोर मिक्स्ड पचास मिटर पिस्टल SH-1 फाइनल में मनिस नर्वाल जो इंडिया के हैं उन्होंने सौंड पदक हासिल किया था। इस तरह से उस मैच में भारत को दो मेडल मिल चुके थे। और इस तरह से सिंग राज ने अपने नाम दो मेडल सामिल किया। पहला था रज़त और दूसरा है कांस पदकुर्शो की उची कूद T-63 असपाड़ा में सरत कुमार ने भारत के लिए कांस पदक हासिल किया। करती वे कांस पदक अपने नाम किया। तीसरे अस्थान के मुकाबले में हरिवंदर ने साउथ कोरिया के सुमीन को 6-5 से सिकस्त दी। इस जीत के साथ ही हरविंदर पैरा ओलंपिक के तिरंदाजी इवेंट में पदक जीतने वाले भारती खिलाड़ी बन गए। दोस्तो प्रमोद बगत जो भारत के बैट मिन्टल प्लियर थे उन्होंने बैट मिन्टल में स्वन्ट पदक जीता था। उसके कुछ ही मिनट बाद भारत के मनोज सरकार ने पूरुस एकल बैट मिन्टल इस पड़दा में कांस पदक जीता। उन्होंने फाइनल में जपान के डाई सू के फुजी हारा को 22, 20, 21, 13 से हारा करके कांस पड़क अपने नाम किया तो दोस्तो इस तरह से भारत ने कूल 6 ब्राँज मेडल अपने नाम किया दोस्तो ऐसे खिलाडियों को दजियस टाइम नमन करता है तो दोस्तो इस तरह से पएरा ओलंपिक 2020 में भारत ने जितने भी मेडल अपने नाम किया था उसके बारे में हमने इस वीडियो में कांपलेट डिसकस कर लिया दोस्तो हम आपसे इच्छा रखते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर देंगे और अगर आप इस चैनल पर नए हों और चैनल को सब्सक्राइब ने की हों तो प्लिज सब्सक्राइब भी कर दें हम आपसे अगली वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक के लिए जय हिन बंदि मातरम